हेलो बच्चों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आज के इस सेशन में dna fingerprinting. तो आज हम मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस का लास्ट पार्ट जो बचा हुआ था dna fingerprinting, हमने ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट के बारे में समझ लिया है कि ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट कितना बड़ा मेगा प्रोजेक्ट था। अब एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज रह गई थी dna fingerprinting, या यूं कहें dna fingerprinting human genome project के पहले का प्रोजेक्ट है ये। सो dna fingerprinting के आने के बाद साइंटिस्ट में उत्सुकता और ज़्यादा बढ़ गई कि ह्यूमन जीनोम को मैप किया जाए, और तभी उन्होंने ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट स्टार्ट किया, कंप्लीट किया, फिनिश किया। अब हम उस पायोनियरिंग वर्क के बारे में पढ़ लेते हैं जिसका नाम है dna fingerprinting. तो आप फिंगरप्रिंट से हमेशा कुछ इसी तरह का स्ट्रक्चर सोचते हैं। <coughs> ये देखिए, मैं हट जाता हूँ, इसी तरह का कुछ स्ट्रक्चर हमेशा समझते हैं। फिंगरप्रिंट का मतलब क्या होता है? हमारी फिंगर्स की जो लाइंस बनी हुई हैं डर्मल लेयर में, जो ऊपर की लेयर में जो क्रिस क्रॉस लाइंस बनी हुई हैं कुछ इस तरह से, इनसे हम फिंगरप्रिंट समझते हैं। एंड this fingerprinting process बड़ा ही यूनिक प्रोसेस था जो डेवलप हुआ, और ये कहते हैं कि ये हर एक इंडिविजुअल में अलग-अलग होता है, किसी में भी फिंगरप्रिंट मैच नहीं करते। यानी कि कुछ यूं कह लें कि अगर ट्विंस भी होंगे तब भी फिंगरप्रिंट मैच नहीं करते हैं, तो इसमें डिफरेंस रहेगा ही रहेगा। तो इसको एक यूनिक आइडेंटिफिकेशन माना गया, और fingerprint is equivalent to your signatures, है ना, क्योंकि अगर आपने अपना थंब इंप्रेशन कहीं पर दिया हुआ किसी चीज़ में, so it is as good as your signatures. लेकिन एक और चीज़ है जो इससे भी ज़्यादा कॉन्फर्मेशन है अबाउट इंडिविजुअलिटी, यानी कि इसमें तो फिर भी कुछ ऑल्टरेशन होने के चांसेस होते हैं, लेकिन एक और फिंगरप्रिंटिंग है जो एक्चुअल में फिंगरप्रिंटिंग नहीं है, लेकिन नाम दिया गया फिंगरप्रिंटिंग के लिए क्योंकि वो आइडेंटिफिकेशन का काम करता है, और वो इससे कहीं ज़्यादा कॉन्जर्वेटिव प्रोसेस है। कॉन्जर्वेटिव का मतलब है कि वो परमानेंट है, फिक्स है, उसको ऑल्टर करना किसी के बस की बात नहीं है। आज, आज तक की जितनी भी टेक्निक्स हैं उनसे हम उसको बिल्कुल भी ऑल्टर नहीं कर सकते। तो चलिए बच्चों, बहुत बहुत स्वागत आप सभी का, और जो बच्चे आज फर्स्ट टाइम हमारे सेशन के साथ जुड़ रहे हैं, so my introduction, my name is Pradeep Singh, my qualifications, years of experience, number of student taught, everything is in front of you. And ये सारी की सारी चीज़ें सेकेंडरी हैं बच्चों, primary is you and it is just because of you I am here. अगर मेरे sessions पसंद आते हैं तो शेयर कर दिया करिए अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स पर हैश NEETLIVEDAILY के थ्रू, ताकि इस रेवोल्यूशन का पता हर एक बच्चे को पहुंच जाए। हमारी कंट्री में हर एक बच्चे को पता होना चाहिए इस रेवोल्यूशन के बारे में, ताकि सारे के सारे बच्चे इससे फ़ायदा उठा सकते हैं। आप हमारे साथ TELEGRAM App के थ्रू जुड़ सकते हैं। TELEGRAM App के साथ जुड़ने से आपको बेनिफिट होगा कि सारे के सारे अपडेट्स आपको मिलते रहेंगे। जो भी अपडेट्स होंगे you will get all the updates. TELEGRAM App कुछ इस तरह से दिखता है। इसको सबसे पहले अपने फ़ोन पर इंस्टॉल कर लीजिए, then go to any browser and आप टाइप करेंगे tinyurl dot com forward slash NEET live chat, tinyurl dot com forward slash NEET live chat, and you will be directed towards this group.
आप इस ग्रुप के साथ जुड़ जाएंगे और आपको सारे के सारे अपडेट्स टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे बच्चों। इसके अलावा एक और बेहतरीन ऑप्शन जहां पर आप अपने मोबाइल स्क्रीन पर एट अ प्लेस सारे के सारे कोर्सेज फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी तीनों के तीनों आप यहां से एक्सेस कर सकते हैं। यही नहीं, चैप्टर वाइज आप उनके एक्सेस कर सकते हैं। देख लीजिए चैप्टर वाइज यहाँ पर दिए हुए हैं and then also you can break them into lectures, जैसे जैसे पढ़ाया गया लेक्चर वाइज भी आप यहीं से देख सकते हैं। इसके अलावा आप पीडीएफ नोट भी डाउनलोड कर सकते हैं। So isn't it a wonderful platform. करना क्या है, आपको सिर्फ टाइप करना है tinyurl dot com forward slash NEET mobile. किसी भी ब्राउजर में जाकर के जैसे ही आप टाइप करेंगे you will be directed to this page और आपको सारा का सारा जो अब तक का कोर्स हो चुका है वो दिख जाएगा। अब बात कर लेते हैं Unacademy Subscription के बारे में, जो इंडिया का बेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म है। यहाँ पर लाइव क्लासेस मिलेंगी बच्चों आपको, वो भी इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स के through, and you will be able to interact with the educator. आप एजुकेटर्स के साथ इंटरैक्शन भी कर सकते हैं। Live polls and leader board आपकी प्रिपरेशन को और अच्छा करेगी। Test series and analysis, solid foundation बन जाएगा आपका बिल्कुल। और सबसे इंपॉर्टेंट है live doubt clearing session. You will get live doubt clearing session, जहां पर अगर आप पढ़ते हैं तो जो डाउट्स आते हैं उनको क्लैरिफाई करने का आपको मौका मिलेगा। ये भी बहुत आवश्यक है। देख लीजिए बच्चों, क्लासेस कोर्सेज कुछ इस तरह से चल रहे होते हैं। इसके अलावा भी 50 to 60 other courses are running और एक और ईयर लॉन्ग कोर्स लेकर के आ रहे हैं आपके लिए, वो है ये। This is the weekend NEET 2021 batch course है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, आप तीनों के तीनों देख लें। यहाँ पर टाइमिंग दिए हुए हैं, सैटरडे एंड संडे में पूरा का पूरा कोर्स कंप्लीशन कराया जाएगा। टाइमिंग आपको उतने ही मिलेंगे जितने वीक वाले कोर्स में आपको मिलता है। सो केमिस्ट्री की टाइमिंग आप देख रहे हैं one and half hour, same goes for physics one and half hour, same goes for biology one and half hour. So सिर्फ दो दिन में आप अपने बिना किसी हेर फेर के आपका जो भी स्केड्यूल है, स्कूल का जो स्केड्यूल है या जो भी स्केड्यूल है सेल्फ स्टडी का, उसको बिना डिस्टर्ब किए आप इस बैच के साथ जुड़ सकते हैं और आपका पूरा का पूरा सिलेबस कंप्लीशन करा दिया जाएगा। So batch is starting from fourteenth of March, you can see there. चलिए बच्चों, तो इसको कैसे इंस्टॉल करना है Unacademy Subscription को? Unacademy लर्निंग ऐप को प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर लीजिए। इंस्टॉल करने के बाद click on the option plus और उसके बाद नीट सिलेक्ट करिए and then click on get subscription and you will get this pricing of the subscription. यहाँ पर ये सब्सक्रिप्शन के बारे में इंफॉर्मेशन है, आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से सब्सक्रिप्शन यहाँ से चूज कर सकते हैं। जितना ज़्यादा ड्यूरेशन का सब्सक्रिप्शन होगा उतना ज़्यादा कॉस्ट इफेक्टिव है। और अगर मेरे सेशंस पसंद आते हैं, मेरे क्लासेस के साथ जुड़ना चाहते हैं तो यूज़ करिए code PRADEEPLIVE and you will get a 10% discount और आपको सारे के सारे कोर्सेज एक्सेस करने की चाबी मिल जाएगी। तो आप सारे कोर्सेज इसके बाद एक्सेस कर सकते हैं। So PRADEEPLIVE is the code for getting 10% discount. Use तभी करिएगा जब आपको मेरे सेशंस पसंद आते हैं। चलिए बच्चों शुरू कर देते हैं, बात करते हैं हिस्टोरिकल एस्पेक्ट की जो dna fingerprinting से जुड़ा हुआ है। और उसके पहले एक बार देख लेता हूं कौन-कौन से बच्चे हमारे साथ जुड़े हुए हैं।
अलीना, अंशुल, राहुल, ललिता, उमर, सिमरन, मोहम्मद कैफ, सचिन, बहुत बढ़िया, तरिनी, यस गुड इवनिंग बच्चों, पिंकी गुड इवनिंग, पूजा, ओके, सारे सारे बच्चों का बहुत बहुत स्वागत है। आप सब इंतजार कर रहे थे, तो देख लेते हैं आज इस कॉन्सेप्ट में क्या-क्या चीजें हैं। चलिए बच्चों, thank you for the hearts, thank you for the thumbs ups, और थम्स अप्स देते रहिए। चलिए हिस्टोरिकल एस्पेक्ट समझ लेते हैं, ये जो फिंगर प्रिंटिंग टर्म है ये आया कहाँ से। तो सबसे पहला इंपॉर्टेंट पार्ट है the study of finger, palm and sole print, यानी कि फिंगरप्रिंट, सोल प्रिंट या पाम प्रिंट की स्टडी को क्या बोलते हैं, डर्मेटोग्लिफिक्स। तो ये एक सब्जेक्ट है डर्मेटोग्लिफिक्स, ये देख लीजिए डर्मेटोग्लिफिक्स बोलते हैं। So dermatoglyphics is a particular study. ये क्या स्टडी करता है, फिंगर, फिंगर में जो प्रिंट होंगे, पाम में जो प्रिंट होंगे, फुट के सोल में जो प्रिंट्स होते हैं, उनकी स्टडी करता है। तो अब क्वेश्चन है कि ये सब्जेक्ट बनाने की जरूरत कैसे पड़ी, डर्मेटोग्लिफिक सब्जेक्ट बना कैसे। बच्चों देखिए, अगर हम बात करते हैं हिस्ट्री की, जब ह्यूमन का इवोल्यूशन हुआ, at one point of time human भी बाकी जानवरों के साथ जंगल में ही रहते थे और जानवरों का शिकार करते थे, तो उनको जानवरों के फुटप्रिंट्स के बारे में इंफॉर्मेशन रहती थी कि कौन से जानवर के पैर का निशान कैसा दिखता है। तो वहीं से इंटरेस्ट, यानी कि ये उतना पुराना इंटरेस्ट है बच्चों आइडेंटिफिकेशन के लिए। So it dates back to that much of time कि जब अलग-अलग निशान का अंदाज़ा लगा लिया करते थे ह्यूमन और अपने आप को प्रोटेक्ट करते थे उस एनवायरनमेंट में, उस वक्त के एनवायरनमेंट। फिर जैसे जैसे हम सिविलाइज्ड हुए तो इस चीज़ को लेकर बड़ी क्यूरियोसिटी रहती थी कि ये हाथ की लकीरें क्या हैं। कुछ लोग कहते हैं ये किस्मत की लकीरें हैं, कुछ और किसी नाम से जानते हैं। तो इसको साइंस की लैंग्वेज में जो सब्जेक्ट बनाया गया उसका नाम है डर्मेटोग्लिफिक्स। ये आपके सिलेबस का हिस्सा नहीं है, जस्ट इंफॉर्मेशन के लिए जरूरी है। नाउ साइंस ऑफ फिंगरप्रिंटिंग, यानी कि फिंगरप्रिंट, थंब इंप्रेशन या फिंगरप्रिंट, इसकी जो सबसे पहले साइंस बनी वो किसने बनाई थी? सर विलियम हर्शल ने बनाई थी। सो विलियम हर्शल ने डेवलप किया था ये टेक्निक किस ईयर में? This method was developed in 1858। देख लीजिए 1858, यानी कि जब मेंडल पी प्लांट के साथ एक्सपेरिमेंट्स कर रहे थे उस वक्त ही, उसी समय मेंडल के एक्सपेरिमेंट का जो ड्यूरेशन है 1856 से लेकर के 1863 तक का माना जाता है। सो उसी काल में इन्होंने इस साइंस को डेवलप कर लिया था। लेकिन हमारी कंट्री में ये एक्सीडेंटली डेवलप हुआ, बाद में डेवलप हुआ और दोनों के बीच में कोई तालमेल नहीं था, यानी कि ये साइंस वहां से यहाँ हमारी कंट्री में नहीं आई बल्कि इंडिपेंडेंटली डेवलप हुई। So in India the science of fingerprints was discovered by chance. एक बाई चांस मैटर हुआ था, मर्डर इन्वेस्टिगेशन चल रहा था जलपाईगुड़ी वेस्ट बंगाल में, In the year 1897। Again English people ही थे उस वक्त हमारी कंट्री में। उस इन्वेस्टिगेशन के दौरान कुछ ऐसे क्लू मिले, प्रूफ मिले जिस पर उन्होंने फिंगरप्रिंट्स को ध्यान में रख करके उसको सॉल्व किया, यानी कि बाई चांस ये डिस्कवरी हुई थी। तो ये था हमारे फिंगरप्रिंट की डिस्कवरी के बारे में कहानी। फिंगरप्रिंट से हमें यहाँ कुछ भी लेना देना नहीं है। बताया इसलिए ताकि आप पहले समझ जाएं कि फिंगरप्रिंट हैं क्या, कैसे बने, कहां से आए। इसके बाद dna fingerprinting. तो dna fingerprinting सिर्फ नाम लिया गया फिंगरप्रिंटिंग का, काम और फंक्शन उससे मिलता जुलता नहीं है। हाँ, आइडेंटिफिकेशन जरूर है। तो देख लीजिए, Alec Jeffreys, sir Alec Jeffreys 1984 invented the DNA fingerprinting technique at Leicester University, United Kingdom. तो ये लिस्टर यूनिवर्सिटी यूनाइटेड किंगडम में प्रोफेसर थे, रिसर्चर थे। तो 1984 में इन्होंने इस टेक्निक का इजाद किया था और ये रहे सर alec jeffreys. देख लीजिए, इनके ऊपर ग्रेट साइंटिस्ट वाली सीरीज में मैंने एक सेशन भी लिया हुआ है, तो वहां पर भी आप इनके बारे में जान सकते हैं, इनके बचपन के बारे में जान सकते हैं। Now in India doctor V K Kashyap and doctor Lalji Singh started the DNA fingerprinting technology in India at, कहां स्टार्ट किया था? CCMB, centre for cell and molecular biology, जो कि हैदराबाद में है, वहां पर इस टेक्निक को शुरू किया doctor V K Kashyap and doctor Lalji Singh ने। तो इस वजह से alec jeffreys को फादर ऑफ dna fingerprinting कहा जाता है, is the father of DNA fingerprinting. But अगर हम इंडिया की बात करें तो डॉक्टर लालजी सिंह को बोला जाता है father of DNA fingerprinting in India. Doctor Lalji Singh is the father of DNA fingerprinting in India. अगर इंडिया को लेकर के क्वेश्चन पूछा गया तो डॉक्टर लालजी सिंह का नाम लिखेंगे आप, और अगर वैसे इन जनरल पूछा गया तो सर alec jeffreys का नाम आप कोट करेंगे। तो ये थी कहानी यहां तक की। अब इसको ढूंढा कैसे इन्होंने, क्या टेक्निक्स थी, क्या प्रोसेसेस था और ये होता क्या है, ये भी जानना बहुत जरूरी है। So what is DNA fingerprinting, let us understand what is this DNA fingerprinting. तो बच्चों देख लीजिए, ये जो सेकंड वाली पिक्चर आप देख रहे हैं वहां पर आपको फिंगरप्रिंट का निशान भी दिख रहा है और ऊपर डीएनए भी दिख रहा है। ये एक्चुअली कंफ्यूजिंग डायग्राम है आपके लिए, इसका कुछ लेना देना नहीं है। So which is the correct one, the first picture. और वो dna fingerprinting क्या है, यही तो है प्रिंट जो ये दिखा रहे हैं sir Alec Jeffreys. This is the DNA fingerprint, यानी कि डीएनए का प्रिंट है। यूं कहें कि डीएनए का प्रिंट है। और कैसा प्रिंट है? वो ऐसा प्रिंट है जो यूनिक है एक इंडिविजुअल के लिए, यानी कि everyone's DNA gives a different type of print like this. तो उसी वजह से, चूंकि वो आइडेंटिफिकेशन से रिलेटेड है, इस वजह से नाम पड़ गया डीएनए फिंगरप्रिंट। एक्चुअली वो डीएनए के कुछ स्पेसिफिक पार्ट का इंप्रेशन है जो कि यूनिक होता है एवरी इंडिविजुअल के पास। और अगर हम डीएनए की बात करते हैं बच्चों, तो ध्यान दीजिएगा, DNA is in each and every cell of our body. हमारे बॉडी में 100 ट्रिलियन सेल्स हैं, तो उस हर एक 100 ट्रिलियन सेल के अंदर डीएनए है, यानी कि हम उस डीएनए को ऑल्टर नहीं कर सकते। लेकिन जो कॉन्वेंशनल फिंगरप्रिंट हैं, मेरे थंब के इंप्रेशन है, फिंगरप्रिंट है, उनको मिटाया जा सकता है या चेंज किया जा सकता है। So conventional fingerprint occur only on the finger tips.
सिर्फ फिंगर टिप। थंब इंप्रेशन की बात, कितने थंब हैं? दो ही थंब है ना हैंड में, तो दोनों के इंप्रेशन, अब दोनों को ऑल्टर किया जा सकता है सर्जरी के थ्रू। अगर कहीं कट लग गया, चोट लग गई, तो वैसे ही चेंज हो जाते हैं हमारे fingerprint. So conventional fingerprint occur only on the finger tips and can be altered by surgery. लेकिन डीएनए फिंगरप्रिंट एक ऐसी चीज है जिसको बिल्कुल चेंज नहीं किया जा सकता। But DNA fingerprint is the same for every cell, every tissue, every organ in a person, it can not be altered. अब इसको किस किस नाम से जाना जाता है देख लेते हैं। dna fingerprinting और डीएनए टाइपिंग भी बोलते हैं या dna profiling भी बोला जाता है। तो ये सारे के सारे नाम हैं इस स्पेशल टेक्निक के लिए। It is a technique of determining nucleotide sequence of certain areas of DNA which are unique to every individual. पूरे के पूरे डीएनए का सीक्वेंस नहीं चाहिए, एक स्पेसिफिक एरिया का सीक्वेंस चाहिए और वो सीक्वेंस हर एक इंसान में अलग होता है। समझ में आ गई बात? तो उसी के बारे में हम यहां पर डिस्कशन करने जा रहे हैं। So let us understand this technique in detail. Principle क्या है इसका? तो सबसे पहले समझ लीजिए, 99.9% of the nucleotide bases are exactly similar in all human being. इसके बारे में हम ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट में डिस्कस कर चुके हैं कि निन्यानवे दशमलव नाइन परसेंट, नौ प्रतिशत जो न्यूक्लियोटाइड बेसेस हैं, यानी कि 99.9% डीएनए सीक्वेंस सेम रहता है हर एक ह्यूमन बीइंग में। तो डिफरेंस कितना बचा? डिफरेंस रह गया only 0.1%। So difference is only 0.1%। Now 0.1% of 3 to into ten to the power nine, three billion base pairs की हमने बात करी थी, तो 0.1% उसका जो है वो कितना होता है? That is equal to 3 into ten to the power six, यानी कि 3 फॉलोड बाय 6 जीरोज। इतना तो डिफरेंस है हमारे इंडिविजुअल्स टू इंडिविजुअल के बीच में। तो ये काफी ज्यादा डिफरेंस है जो कि यूनिकनेस प्रोवाइड करता है। तो एक तो हो गया शक्ल में, अ, डिफरेंसेस दिख जाते हैं, दूसरा हो गया कि उनके डीएनए सीक्वेंस में भी डिफरेंसेस है, क्योंकि इतने सारे बेस पेयर्स जो हैं अलग हैं, 3 into ten to the power six base pairs are different. अगर ये भी सेम हो जाता तो हम भी बैक्टीरिया जैसे हो जाते, एक जैसे दिखते, पूरी झुंड में एक जैसे ही सारे इंसान नजर आते। लेकिन अब अब ये जो डिफरेंसेस हैं, अगर हम यूं कहें कि यही वेरिएशंस हैं जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन प्रोसेस से आते हैं, तो बिल्कुल सही बात है, यही वो वेरिएशंस हैं जो हर एक इंसान को अलग बनाते हैं। Now human genome possesses numerous small non coding but inheritable sequences of bases which are repeated many times. अब हमारे डीएनए में हमने पहले भी बताया हुआ कि जंक डीएनए होता है जो किस प्रोसेस न्यूमरस छोटे-छोटे नॉन कोडिंग, नॉन कोडिंग का मतलब है ये किसी प्रोटीन के लिए ट्रांसक्राइब नहीं होते, ट्रांसलेट नहीं होते, यानी कि नॉन फंक्शनल जीन्स हम कह सकते हैं, नॉन कोडिंग है, कोड नहीं कर सकते।
right. But inheritable sequences of bases, यानी कि ये एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में जाते हैं लेकिन वो किसी तरह का कोडिंग नहीं करते, या यूँ भी कह सकते हैं कि नॉन कोडिंग स्ट्रैंड का पार्ट है, क्योंकि कोडिंग स्ट्रैंड भी होता है, नॉन कोडिंग स्ट्रैंड भी होता है, और उसके अलावा भी कुछ कोडिंग नॉन कोडिंग में भी ऐसे एरियाज हैं जो किसी काम के नहीं है, जंक डीएनए बोला जाता है इसको। Now the area with small sequence of bases repeated several time is called repetitive DNA. अगर वही एक सीक्वेंस, जो एक पर्टिकुलर न्यूक्लियोटाइड का सीक्वेंस अगर बार-बार रिपीट होता है तो उसको हम बोलते हैं रिपीटेटिव डीएनए। जैसे कि यूँ देख लें, एक यहां पर सीक्वेंस देख लीजिए, this is one, one strand of the DNA, दोनों स्ट्रैंड नहीं दिखाया गया, वन स्ट्रैंड में देख लीजिए A A A C T G G G, फिर वही आ गया A A A C T T G G, फिर आ गया A A A C T G G G. अब आप देख लीजिए यहां पर ये वाला जो पहला वाला सीक्वेंस है और जो थर्ड वाला सीक्वेंस है वो दोनों एक जैसे हैं। इसमें एक और चीज हो सकती थी कि बीच में भी कई बार सेम आ जाते हैं, तो यानी कि बिल्कुल जो नजदीक नजदीक आ जाते हैं उसको स्पेसिफिक नाम से जाना जाता है, या यूँ कहें कि ये रिपीटेटिव डीएनए है। ये कैसा डीएनए है? रिपीटेटिव डीएनए है। लेकिन अगर ये रिपीट्स एक जैसे हो गए, मान लीजिए यहां पर इस तरह से, ये भी सेम, ये भी सेम, ये भी सेम, तो ऐसे रिपीट्स को बोला जाता है टेंडेम रिपीट्स। टेंडेम रिपीट का मतलब है एक सीक्वेंस में बार-बार रिपीट होते गए तो वो टेंडेम रिपीट कहलाता है। और अगर टेंडेम नहीं है, यानी कि डिफरेंट में है, तो वो भी रिपीटेटिव डीएनए है, लेकिन वो टेंडम रिपीट नहीं है। तो टेंडम रिपीट का मतलब है एक ही लाइन में रिपीटेड। तो ये सीक्वेंस भी पाया जाता है, कई बार तीन या चार बार एक सीक्वेंस में वो रिपीट होता है, फिर उसके बाद नहीं होता, या ऑल्टरनेट भी हो सकता है। तो ये एवरीवन के लिए अलग-अलग फिक्स अमाउंट में होता है। चलिए इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी और ले लेते हैं। These sequences occur, अब ऐसे सीक्वेंस पाए कहाँ जाते हैं? तो ये कहाँ पाए जाते हैं? टीलोमेयर के आसपास पाए जाते हैं। हमारे क्रोमोसोम में जो टीलोमेयर्स होते हैं, यानी कि जो टिप्स होते हैं, देख लीजिए यहाँ पर इन टिप्स के पास, टीलोमेयर्स के पास ये पाए जाते हैं। इसके अलावा ये पाए जाते हैं सेंट्रोमियर्स के पास, ये देख लीजिए सेंट्रोमियर एरिया है, तो इस एरिया में भी पाए जाएँगे। इसके अलावा ये वाई क्रोमोसोम में पाए जाते हैं, हेटेरोक्रोमैटिक एरियाज में पाए जाते हैं। हेटेरोक्रोमैटिक एरियाज क्या होता है? डार्कली स्टेन्ड बॉडीज आप देखेंगे कहीं कहीं पर, क्रोमोसोम के अगर स्ट्रक्चर को ऑब्जर्व करते हैं तो वो हेटेरो, तो इन जगहों पर ये पाए जाते हैं रिपीटिटिव सीक्वेंसेस। बाकी जगहों पर नहीं पाए जाते क्योंकि बाकी जगहों का काम जो है ट्रांसक्रिप्शन और ट्रांसलेशन के वक्त काफी ज्यादा आता है, तो वहां पर वो नहीं पाए जाते। Now they can be separated as satellite from the bulk DNA during density ग्रेडियंट सेंट्रीफ्यूगेशन के प्रोसेस में। देख लीजिए, so they can be separated as satellite from the bulk DNA during density gradient centrifugation and hence called satellite DNA. अब इन छोटे-छोटे रिपीटेड वाले इलाकों को जो या तो टेलोमेयर में होते हैं या सेंट्रोमियर में होते हैं या वाई क्रोमोसोम में होते हैं या हेटेरोक्रोमैटिन एरिया में होते हैं, इनको हम सेपरेट कर सकते हैं। कैसे सेपरेट कर सकते हैं? डीएनए को डाइजेस्ट करने के एंजाइम्स आते हैं, वो कट करने के एंजाइम्स आते हैं। तो जब इसको सेंट्रीफ्यूगेशन किया जाएगा तो ये छोटे-छोटे फ्रैगमेंट एक अलग फ्रैक्शन में निकल आएंगे, आपको इनको satellite dna के रूप में मिल जाएंगे। इसी वजह से इनको बोलते हैं satellite dna. यानी कि ये जो रिपीटेड सीक्वेंस है वो satellite dna में पाए जाते हैं। समझ में आ गई बात? और satellite dna क्या है? छोटा सा पोर्शन जो या तो टीलोमेयर के पास है, सेंट्रोमेयर के पास है, वाई क्रोमोसोम के पास है, हेटेरोक्रोमैटिन के पास है, जहां पर ये रिपीटेशन वाले सीक्वेंसेस देखने को मिलते हैं। Now in satellite DNA repetition of bases is in tandem, यानी कि एक ही लाइन में रिपीट करते हैं। वो कई बार 3 या 4 में रिपीट करेंगे या कई बार 5 के फ्रैगमेंट में रिपीट करेंगे। So they are repeating in tandem. Tandem का मतलब समझ गए ना, एक ही साथ सीक्वेंस में। Now depending upon the length, कितनी लेंथ है, depending upon the length, base composition, base का कॉम्पोजिशन कैसा, यानी कि ए टी सी जी किस फॉर्मेट में है, उस बेस को कॉम्पोजिशन देखा जाता है। Numbers of tandemly repeatedly unit, कितने टेंडम रिपीटेड यूनिट हैं, 5 बार बार रिपीट हो रहे हैं या 7 बार बार रिपीट हो रहे हैं, 8 बार बार रिपीट हो रहे हैं। तो टेंडम रिपीटेड यूनिट्स को देख करके satellite dna को फिर दो पार्ट में ब्रेक किया जा सकता है, which is micro satellite and mini satellite. Size के हिसाब से इनको माइक्रो सैटेलाइट या मिनी सैटेलाइट, यानी कि माइक्रो सैटेलाइट और मिनी सैटेलाइट दोनों में ही टेंडम रिपीट पाए जाते हैं, किसी में कम किसी में ज्यादा, लेकिन ये दोनों ही हमारे काम के हैं, तो we are not going to differentiate. अब एक और चीज समझ लेते हैं, satellite DNA show polymorphism. Satellite DNA polymorphism show करता है। अब ये पॉलीमॉर्फिज्म क्या है, इसको भी समझ लेते हैं कि भाई पॉलीमॉर्फिज्म क्या चीज होती है। satellite dna जिसमें टेंडम रिपीट होते हैं उसमें पॉलीमॉर्फिज्म, यानी कि कुछ अलग-अलग टाइप के सीक्वेंसेस दिखाई देते हैं। ये नहीं कि जो सीक्वेंस रिपीट करेंगे वो सिर्फ नंबर ही उसमें डिसाइड करेगा, नहीं, उसकी क्वालिटी भी अलग-अलग होगी, यानी कि ए टी सी जी के जो बेसिस की संख्या है वो भी डिफरेंट होती है। तो इसको देख लेते हैं भाई। DNA polymorphism are the different DNA sequences among, among individuals, groups और पॉपुलेशन। यानी कि अगर हम अपनी पॉपुलेशंस में देखें, ह्यूमन पॉपुलेशन की बात कर लेते हैं, ह्यूमन पॉपुलेशन में जो आई कलर है, आई में जो आयरिश कलर है, कई अलग-अलग टाइप के कलर्स हैं, तो अगर उस इंडिविजुअल के डीएनए सीक्वेंस में उस वाली जीन को आप ऑब्जर्व करेंगे तो आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा कि हाँ भाई कुछ डिफरेंस है। This is polymorphism. So DNA polymorphism are the different DNA sequences among individuals, groups और पॉपुलेशन। Now अब ये वेरिएशंस क्यों होते हैं? वेरिएशन म्यूटेशन से होते हैं, वेरिएशन सेक्सुअल रिप्रोडक्शन से आते हैं, और फास्ट म्यूट जो वेरिएशंस हैं वो म्यूटेशन से आते हैं। So variations occur due to mutations. Now gene mutation provide allele with different expressions. Different gene allele मिल जाती हैं क्योंकि म्यूटेशन हो गया तो डिफरेंट एक्सप्रेशंस मिल जाते हैं। But mutation in non coding repetitive DNA has no immediate effect. अब यहां पर बात आ गई कि इसको समझना बहुत जरूरी है। देख लीजिए, this is transcription going on, यानी कि एक मैसेंजर आरएनए चेन तैयार हो रही है। तो मैसेंजर आरएनए चेन जब तैयार हो रही है तो देख लीजिए ये वाला जो स्ट्रैंड है, ये वाला स्ट्रैंड अपनी इंफॉर्मेशन को इसमें शेयर कर रहा है। किसके हिसाब से? जो इंफॉर्मेशन ऑपोजिट वाली चेन में है। है बात कि नहीं? तो मैसेंजर आरएनए के अंदर जो इंफॉर्मेशन जा रही है वो नीचे वाली चेन का ऑपोजिट है, यानी कि उसके हिसाब से है। तो इसका मतलब ये हो गया कि अगर कोडिंग स्ट्रैंड में कुछ चेंजेस हुए तो वो तो तुरंत इफेक्ट शुरू हो जाएगा, लेकिन अगर नॉन कोडिंग स्ट्रैंड में कुछ इस तरह की गड़बड़ हो गई तो उससे कोई ज्यादा इमीडिएट इफेक्ट नहीं है। कोडिंग स्ट्रैंड अपने आप को कोड करेगा, ट्रांसक्राइब करेगा, ट्रांसलेट करेगा, लेकिन नॉन कोडिंग स्ट्रैंड ऐसा काम नहीं कर पाएगा, तुरंत नहीं करेगा, हो सकता है किसी और आगे जाकर के वो करे। तो वेरिएशंस कुछ लेटेंट रहते हैं और कुछ वेरिएशंस एक्सप्रेस होते हैं। तो दो तरह के वेरिएशंस हो गए, यानी कि डीएनए पॉलीमॉर्फिज्म हो गया या वेरिएशन हो गया, कुछ भी है, हमें टेंडम रिपीट्स यूनिकली मिल रहे हैं हर एक इंडिविजुअल में, कोई भी कभी भी कॉपी नहीं हो सकता, क्योंकि हर एक इंडिविजुअल दो सेट ऑफ क्रोमोसोम से बना हुआ है, एक सेट उसके फादर का है, एक सेट उसके मदर का है। ठीक है। Now these mutations in the non coding sequences have piled up with time and form the basis of DNA polymorphism. ये जो नॉन कोडिंग स्ट्रैंड में आता रहता है, जो भी सीक्वेंसेस या जो भी म्यूटेशंस होते हैं वो पाइल अप होते रहते हैं और वही डीएनए पॉलीमॉर्फिज्म को बनाते हैं। यानी कि variation at genetic level arises due to mutation. Genetic level पे जो वेरिएशंस आते हैं वो म्यूटेशंस की वजह से ही आते हैं। Now DNA polymorphism is the basis of genetic mapping. Genetic mapping की बेसिस ही है डीएनए पॉलीमॉर्फिज्म, यानी कि वो वेरिएशंस जिन्होंने अपने को अलग-अलग सीक्वेंस में ढाल लिया हर एक इंडिविजुअल, हर एक स्टेप में, क्योंकि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में हमेशा फ्यूजन होता है दो गैमीट्स का, तो ये हमेशा चेंज होता रहेगा इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल। तो यही है हमारा genetic mapping of human genome का आधार और यही है dna fingerprinting का भी आधार। तो इस आधार को समझ लीजिए, DNA polymorphism. I believe everyone understood, सबको समझ में आ रहा है। ट्विंकल, अनुपम, आदित्य, लकी, अनु, अवनी, चलिए बच्चों बहुत बढ़िया। तो अब थोड़ा सा आगे बढ़ जाते हैं। तो देख लीजिए यहीं से आ गई सारी की सारी कहानी, individuality of different individual DNA polymorphism में ही इसका क्लू सारा का सारा छिपा हुआ है। अब।
आगे देख लेते हैं भाई प्रिंसिपल और क्या है। Short nucleotide repeat in the DNA are very specific in each individual. तो कैसे रिपीट यूनिक होते हैं? छोटे छोटे रिपीट यूनिक होते हैं, छोटे छोटे टेंडेम रिपीट जो बार बार रिपीट हो रहे हैं, कुछ सीक्वेंसेस को मिला करके होते हैं। ये जो है बहुत ही स्पेसिफिक होता है in each individual and vary in number from person to person and are inherited. ये इनहेरिटेड होते हैं और ये हर इंसान में चेंज होते हैं। These are the variable number tandem repeat, VNTR. VNTR जो आप पढ़ते हैं वही है variable number tandem repeat. Variable क्यों? क्योंकि हर एक इंसान में अलग नंबर है तो वेरिएबल हो गए। वेरिएबल नंबर टेंडेम रिपीट यानी कि बार बार रिपीट होते हैं माइक्रो सैटेलाइट एरिया में, मिनी सैटेलाइट एरिया में। तो ये क्या चीजें हैं? ये जो है जो पॉलीमॉर्फिज्म शो करता है हमारा डीएनए, वही सीक्वेंसेस हैं। समझ में आ गई बात? तो this is VNTR, these are called mini satellite. तो ये vntr को मिनी सैटेलाइट के नाम से भी जाना जाता है। आपने पढ़ा हुआ है मिनी सैटेलाइट, माइक्रो सैटेलाइट दोनों में रिपीटेड सीक्वेंसेस होते हैं, लेकिन वेरिएबल नंबर टेंडेम रिपीट को मिनी सैटेलाइट बोला जाता है। अब देख लेते हैं इस डायग्राम को। इस डायग्राम को देखिए बच्चों, वो रहा मदर का क्रोमोसोम और ये रहा फादर का क्रोमोसोम। तो मदर के क्रोमोसोम का देख लीजिए, ये छोटा सा हिस्सा यहां पर एक्स्ट्रापोलेट करके दिखाया गया, इतने बड़े एरिया में दिखाया गया। इसमें सीक्वेंसेस देख लीजिए कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच छह सीक्वेंसेस आपको दिख रहे हैं। इसके अलावा यहां पर रिपीटेड फादर वाले में कितने, एक दो तीन चार, चार बार रिपीटेड, और वो भी सीक्वेंस अलग अलग है, रिपीट सेम चीज नहीं रिपीट हुई छह बार, सेम चीज चार बार। छह बार वाली चीज में थोड़ा डिफरेंस है क्योंकि पॉलीमॉर्फिज्म है डीएनए में, और फादर वाले के जो चार पॉइंट हैं उसमें भी डिफरेंसेस है, यानी कि यहाँ चार बार रिपीट हुआ है छोटा सा वो सीक्वेंस vntr, और यहाँ पर छह बार रिपीट हुआ है। अब ये दोनों डीएनए जब आपस में मिक्स करेंगे तो चाइल्ड के डीएनए में देख लीजिए आपको मिक्सिंग मिल जाएगी। ये देखिए, ये मदर का है, ये फादर का है और ये चाइल्ड का है। Getting the point? ये देख लीजिए यहां पर जो पोर्शन था छह था किसके लिए, six was there for mother, four was there for the father. तो छह और चार ये आ गए ना, ये देख लीजिए दोनों लाइंस अलग अलग दिख रही हैं। अब चाइल्ड के केस में देख लीजिए एक तरह से मिक्सिंग हो गई बीच में, चाइल्ड के केस में देख लीजिए कुछ चीजें मैच करेंगी फादर से। फादर में देखिए डॉट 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 करके दिए हुए हैं, तो कुछ सीक्वेंस फादर की तरह हैं, कुछ सीक्वेंस मदर की तरह हैं। तो इस तरह से हमें एक फोटोग्राफिक प्लेट पर, एक्सरे पर मिल जाता है स्ट्रक्चर, जिससे हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं। यानी कि चाइल्ड के केस में कई बार होता है पैटर्निटी डिस्प्यूट होता है, तो चाइल्ड के केस में फादर का मिला लिया, मदर का मिला लिया, आइडिया हो गया। अगर कोई और क्लेम कर रहा है कि दिस इज माई चाइल्ड और एक और फादर की सीक्वेंस देख ली गई, तो जिस फादर के सीक्वेंस के साथ मिलेगा वही उसका फादर है। सिंपल सा फंडा है। जैसे ही आप इसको करते हैं प्लॉट, अब करना कैसे है, यहां तक तो समझ में आ गया कि भाई ये होती है चीज, ऐसे होती है, ऐसे होती है।
लेकिन इसको करेंगे कैसे? डीएनए को झांकना इतना आसान प्रोसेस तो है नहीं बच्चों, एक सेल के अंदर होता है। तो इसको समझ लेते हैं थोड़ा सा कि हम प्रोसेस को कैसे करना है। अच्छा, यहाँ पर एक बार और देख लेते हैं। Each individual inherit these repeat from his और her parent which are used as genetic marker in a personal, personal identity test. यही जेनेटिक मार्कर का काम करते हैं। दो तरह के मार्कर एक इंडिविजुअल में पाए जाएंगे। फॉर एग्जाम्पल, एक एग्जाम्पल के थ्रू यहां पर समझाया जा रहा है। A child might inherit a chromosome with 8 tandem repeat from the mother. मान लीजिए कि मदर से चाइल्ड को 8 टैंडम रिपीट वाला एक पर्टिकुलर सीक्वेंस मिला, and the same tandem repeated 5 time in the homologous chromosome inherited from the father. Homologous chromosome है फादर का भी, तो उसमें जो है कैसे थे, 5 टाइम्स था। One half of the VNTR allele of the child resemble that of the mother and the other half with that of the father. यानी कि एक सीक्वेंस मदर की तरह रिसेंबल करेगा, दूसरा सीक्वेंस फादर की तरह, लेकिन जरूरी नहीं है कि एक ही लाइन में आएंगे क्योंकि उनमें क्रिस क्रॉस भी हो सकता है। तो ये देख लीजिए, यहाँ पर ये एक छोटा सा क्लिप है, वीडियो क्लिप है, देख लीजिए ये फादर और मदर दिखाए जा रहे हैं। सीक्वेंसेस को देख लीजिए, छोटे और बड़े हैं, ये देख लीजिए टैंडम रिपीटेड अलग-अलग नंबर के हैं vntr में। तो इस तरह से दोनों होमोलॉगस क्रोमोसोम में डिफरेंस होगा, चाइल्ड के क्रोमोसोम में दोनों में फर्क आएगा, तो दोनों की मैपिंग करनी पड़ती है। All right, now let us understand the technique for DNA fingerprinting. इसको एक्चुअल में करना कैसे है, तो देख लीजिए ये सारी चीज़ें आप ऑलरेडी जानते हैं। जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस इसी प्लेट में करी जाती है, ग्लास प्लेट है, इसमें एनोड एंड कैथोड रहता है, एगारोज जेल डाला जाता है, उसमें एक तरफ डीएनए डाल दिया जाता है। डीएनए नेगेटिव होता है, नेगेटिव चार्ज है डीएनए में, तो नेगेटिव एंड की तरफ डाला जाता है और वो पॉजिटिव की तरफ आगे बढ़ता है, तो उसकी लाइंस बन जाती हैं। तो लाइंस बनने से क्या होता है, यानी कि उस एरिया में डीएनए ने ट्रैवल किया, वहीं से स्कूप कर लिया जाता है वो छोटे फ्रैगमेंट, क्योंकि हमें चाहिए तो छोटे ही फ्रैगमेंट, यानी कि यूं कहें कि मिनी सैटेलाइट ही चाहिए। तो टेक्निक को अब समझने की कोशिश करते हैं। The DNA is extracted from the nuclei of white blood cell. White blood cell की न्यूक्लियाई से डीएनए को लिया गया, या फिर स्पर्मेटोजोआ के न्यूक्लियाई से लिया गया, या फिर हेयर फॉलिकल सेल से लिया गया। ये कुछ कॉमन एरियाज हैं जहां से लिया जाता है डीएनए। बाकी बॉडी के किसी भी सेल से आप एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं आरबीसी को छोड़ करके, क्योंकि आरबीसी में तो न्यूक्लियस है ही नहीं। अब बात करते हैं DNA molecules are first broken with the help of molecular scissors, यानी कि रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियेजेस, जिनसे डीएनए क्लीव हो जाता है, कट हो जाता है। इनके बारे में आप पढ़ चुके हैं मॉलिक्यूलर सीजर्स, और डिटेल में मॉलिक्यूलर सीजर के बारे में हम पढ़ेंगे बायोटेक्नोलॉजी में। लेकिन ये टॉपिक जो है मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस का है, इस वजह से मैं इसको उसी सीक्वेंस में करा दे रहा हूं। तो मॉलिक्यूलर सीजर है, मॉलिक्यूल को कट कर सकते हैं, पैलिंड्रोमिक सीक्वेंसेस में वो कट करते हैं, इनको बोला जाता है रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियेजेस। तो रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियेज में सबसे पहला वाला था हाइंड डी, हाइंड डी है ना, Hind D two was the first one. So molecular scissor यानी कि उससे कट कर गए। अब डीएनए के फ्रैगमेंट हो गए। डीएनए के फ्रैगमेंट होने के बाद the fragments are separated according to the size by gel electrophoresis. Gel electrophoresis process कर लिया गया, अपने आप सेपरेट हो गया। देख लीजिए यहाँ पर डीएनए के पीसेस जो हैं इसमें इस एरिया में लेआउट कर दिए जाएंगे, कट पीसेस को यहाँ पर डाल दिया जाएगा। और इस प्लेट में पूरा एगारोज जेल है, एगार का एक क्रिस्टलाइन सॉल्यूशन है, सेमी सॉलिड सॉल्यूशन बोल सकते हैं, not exactly crystalline, semi solid jelly like substance रहेगा। इसमें आपने डाल दिया। अब ये जो छोटे छोटे फ्रैगमेंट हैं ये थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे, तो जो ज़्यादा छोटा होगा वो ज़्यादा दूर तक जाएगा। क्यों? इस साइड में देख लीजिए यहाँ पर पॉजिटिव करंट मेंटेन करी जा रही है एनोड, तो नेगेटिव डीएनए पॉजिटिव की तरफ बढ़ना शुरू हो जाएगा इसी दिशा में। जो जितने छोटे फ्रैगमेंट हैं थोड़ी देर के बाद वो सबसे ज़्यादा दूर तक ट्रैवल करेंगे, क्योंकि उनका मूव करना आसान है जो एगारोज जेल के पार्टिकल्स हैं उनके बीच में। ठीक है, अब हमने डीएनए का सेपरेशन कर लिया, एक्सट्रैक्ट कर लिया डीएनए को। Now fragments of a particular size having VNTR are multiplied through PCR. अब उन छोटे साइजेस को लेकर के उसको एक बार एनालाइज कर लिया तो समझ में आ गया कि हाँ यहाँ पर vntr मिल गए, क्योंकि छोटे एरियाज में ही रहेंगे वो vntr मल्टीपल जो हैं। अब उनको पीसीआर टेक्निक में डाल करके डीएनए को कई गुना बड़ा ज्यादा कर लिया, एम्प्लीफिकेशन कर लिया। They are treated with alkaline chemical to split them into single stranded DNA. Alkaline chemical से ट्रीट किया गया, सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए में कन्वर्ट हो गए आफ्टर पीसीआर टेक्निक। ये देख लीजिए, ये पीसीआर टेक्निक है जिसमें डीनेचुरेशन है, एनीलिंग है, एन एक्सटेंशन स्टेप है। इस टेक्निक को आप ऑलरेडी जानते हैं। देख लीजिए टेम्परेचर वाइज दिया हुआ है कितने डिग्री टेम्परेचर में क्या कंडीशन होता है। So this is the process of PCR technique, polymerization chain reaction. अब इसके बाद separated fragment of single stranded DNA are transferred onto a nylon membrane. अब वो जो छोटे-छोटे सिंगल स्ट्रैंडेड टुकड़े मिल गए हैं जिनको अल्कलाइन केमिकल से ट्रीट कर दिया गया, अब उनको एक नायलॉन मेम्ब्रेन के ऊपर डाल दिया जाता है। नायलॉन मेम्ब्रेन के ऊपर उसको शिफ्ट कर दिया जाता है प्लेट के ऊपर, या यूं कहें कि नायलॉन मेम्ब्रेन उसके ऊपर ऐसे रख के डैप किया जाता है तो ऑटोमेटिकली उसमें वो चिपक जाते हैं पार्टिकल्स। ठीक है, ट्रांसफर कर दिया जो भी प्रोसेस है। उसके बाद अब रेडियो एक्टिव डीएनए प्रोब की जरूरत होती है। रेडियो एक्टिव डीएनए प्रोब क्या होते हैं, यानी कि छोटे-छोटे फ्रैगमेंट्स होते हैं जो vntr जैसे मैच करेंगे, vntr के जैसे ही मैच करेंगे, सिंथेटिकली मेड हैं लेकिन रेडियो एक्टिव मटेरियल से बने हुए हैं। सो अब देख लीजिए यहां पर असली वर्क यहीं पर है। Radioactive DNA probe having repeated base sequence complementary to the possible VNTR, जो vntr आइडेंटिफाई किए गए उसके हिसाब से कॉम्प्लीमेंट्री बनाया गया, and are poured over the nylon membrane. इसके बाद नाइलॉन मेम्ब्रेन के ऊपर पोर कर दिया जाता है, डाल दिया जाता है।
यानी कि रेडियो एक्टिव प्रोब जिस नायलॉन मेम्ब्रेन के ऊपर हमने छोटे-छोटे फ्रैगमेंट को ले लिया था, उसके ऊपर अब रेडियो एक्टिव वाला भी डाल दिया जाएगा। तो अब रेडियो एक्टिव वाले करते क्या हैं? Some of them bind to the single stranded VNTR, क्योंकि हमारे पास सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए तो कुछ उसके साथ बाइंड हो जाएंगे। सिंगल स्ट्रैंडेड को डबल स्ट्रैंडेड बना देंगे, वो छोटे-छोटे फ्रैगमेंट उसके साथ बाइंड हो जाएंगे। So some of them will bind to the VNTR. The method of hybridization of DNA with probe is called southern blotting. तो ये डीएनए का हाइब्रिडाइजेशन हो गया, यानी कि हमने डीएनए को एक और हाइब्रिड फॉर्मेट में बना लिया जो कि आर्टिफिशियल है, जो प्रोब के फॉर्म में है। इस प्रोसेस का नाम है सदर्न ब्लॉटिंग। आपने सुना है सदर्न ब्लॉटिंग, वेस्टर्न ब्लॉटिंग। तो ये सदर्न ब्लॉटिंग है क्या? तो यहां पर हम सदर्न ब्लॉटिंग को समझ लेते हैं। बड़ी सिंपल सी चीज है। साइंटिस्ट का नाम था ई एम सदर्न। साइंटिस्ट के नाम भी दिशाओं के नाम पर हो जाते हैं। समझ में आई बात? ये थोड़ा सा कंफ्यूज करता है भाई, सदर्न ब्लॉटिंग, बच्चों को बड़ा कंफ्यूजन, ये क्या है, मतलब दक्षिण में जाकर के ब्लॉटिंग करी गई, सदर्न ब्लॉटिंग। नहीं बच्चों, साइंटिस्ट का नाम ही है सदर्न, तो पड़ गया भाई प्रोसेस सदर्न ब्लॉटिंग। 1975 में इन्होंने ये टेक्निक ईजाद करी थी, इसी वजह से नाम पड़ गया सदर्न ब्लॉटिंग। समझ में आई बात? अब देख लेते हैं vntr और प्रोब के बीच में डिफरेंस क्या है। ये जो यूनिक सी चीज हमने पढ़ी, तो vntr क्या है? It is a natural small sequence of DNA, it is synthetic DNA fragment. VNTR is non radioactive, it is radioactive. VNTR help in identification of a person, but probes help in the identification of VNTR, क्योंकि प्रोब से ही हमें vntr मिलेगा। अब प्रोब की कहानी क्यों जरूरी है? क्योंकि प्रोब है रेडियो एक्टिव, ये फोटोग्राफिक प्लेट में मार्क बना देगा, निशान छोड़ देगा, वो जो फोटोग्राफिक प्लेट मैंने शुरुआत में आपको दिखाई थी। यानी कि vntr अगर आपके पास है भी, आपने निकाल लिया variable number tandem repeat, cut किया रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस से, जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस किया, छोटे छोटे फ्रैगमेंट निकाल लिए, लेके बैठे रहिए, क्या करेंगे उसका? उसको देखने के लिए प्रोब की आवश्यकता होती है, जो प्रोब हमारा सदर्न ब्लॉटिंग टेक्निक से बनाया गया है, जो कि उसी का कॉम्प्लीमेंट्री फ्रैगमेंट होगा, लेकिन डीएनए और वो क्या नाम है, रेडियो एक्टिव होगा। समझ में आई बात? सो दिस इज प्रोब. यहां तक की कहानी हो गई। अब बड़ा आसान सा तरीका है। An x-ray film is expose to nylon membrane. अब उस नायलॉन मेम्ब्रेन जिसके ऊपर रेडियो एक्टिव प्रोब को डाल दिया गया था, जिसके ऊपर vntr ले लिया गया था, एक x-ray film is expose to nylon membrane to mark the places where radioactive DNA probe. उसके ऊपर एक एक्सरे प्लेट रखेंगे तो जाहिर सी बात है रेडियो एक्टिव मटेरियल है तो वहां से तो रेज निकल रही हैं, तो वो रेज जो हैं DNA probe are bound to DNA fragment. जहां जहां पर डीएनए प्रोब डीएनए छोटे छोटे उन पर्टिकुलर फ्रैगमेंट के साथ बाइंड किया गया, क्योंकि आपको नोन था कि किस तरह का vntr होना चाहिए यूजुअली, उसी हिसाब से प्रोब डाला गया, तो उन्हीं उन्हीं जगहों पर वो प्रोब लगे हुए हैं। बाकियों को नहीं लेना, जो छोटा सा सीक्वेंस है उसी को मेजर करना है। Now these places are marked as dark band when X-ray film is developed. This is known as autoradiography.
ये है भाई ऑटो रेडियोग्राफी, इस मशीन में डाल दिया जाता है और अपने आप इस तरह की शीट निकल कर आ जाती है, जैसा कि सर alec jeffreys आपको दिखा रहे हैं। तो ये जो डार्कर स्टेन्ड एरियाज हैं ये एक इनडायरेक्ट उस चीज का प्रारूप है कि वहां पर वी एन टी आर्स हैं। तो जिस सीक्वेंस में vntr हैं, जिस सीक्वेंस में प्रोब चिपका हुआ है, उसी की इमेज आपको यहां मिल गई। प्रोब तो वहीं चिपकेगा जहां उसके टाइप का vntr है। तो ये एक सीक्वेंस। अब खास बात ये कि ये सीक्वेंस हर एक इंसान में अलग है। इसको देख करके बारकोड के हिसाब के टाइप का है, आप इसको, इसको भी रीड करना आसान नहीं है, इसमें कोई लैंग्वेज तो लिखी नहीं, उसको मिला करके दो के बीच में एक बार आप सीख जाएंगे तरीका। एक्सरे भी तो डॉक्टर ही देख पाते हैं, आप लोग कहाँ देख पाएंगे अभी, इतना कहाँ समझ पाएंगे। So same goes for here also, इसमें भी एक्सपर्ट हैंड चाहिए। तो जाहिर सी बात है वो साइंटिस्ट होते हैं जो dna fingerprinting प्रोसेस को करते हैं, वो बिल्कुल एक्सपर्ट्स ही होते हैं। अब देख लीजिए वो सारा का सारा प्रोसेस यहाँ पर टेबुलेटेड फॉर्म में है। देख लीजिए, number one blood sample, white blood cells ले लिए गए, DNA extracted from blood cells. अब DNA is cut into fragment by restriction enzyme, देखिए छोटे छोटे टुकड़ों में बट गया। इसके बाद चार number, DNA fragment are separated into band during electrophoresis in an agarose gel. अब पांच number, the DNA band pattern in the gel is transferred to a nylon membrane by a technique known as southern blotting. Southern blotting से नायलॉन मेम्ब्रेन पर ले लिया गया। तो ये कौन सा है, पांच नंबर पॉइंट है। अब इसके बाद छह नंबर पॉइंट है, the radioactive DNA probe is prepared. अब radioactive DNA probe prepare कर लिया गया। रेडियो एक्टिव डीएनए प्रोब, सात number, the DNA probe bind to specific DNA sequence in the membrane. उस मेम्ब्रेन में डीएनए प्रोब चिपक गया अपने अपने स्पेसिफिक इलाकों में। आठ number, excess DNA probe is washed off. जो ज्यादा डीएनए प्रोब है उसको वॉश ऑफ कर दिया गया, जो चिपक गया सिंगल स्ट्रैंडेड में जो चिपक गया चिपक गया, बाकी एक्स्ट्रा वॉश ऑफ। इसके बाद at this stage the radioactive probe is bound to DNA pattern in the membrane. ये देखिए नौ नंबर में वो चिपक गया रेडियो एक्टिव, यानी कि एक प्रोबेबल बनाते हैं प्रोब, साइंटिस्ट को एग्जैक्ट नहीं पता कौन कौन से सीक्वेंसेस हो सकते हैं, छोटे छोटे सीक्वेंसेस का बनाया तो जो चिपक गया वो उसके काम का है और जो एक्स्ट्रा है वो निकल गया, क्योंकि एक्स्ट्रा भी होगा, क्योंकि साइंटिस्ट को एग्जैक्ट तो पता नहीं कौन सा प्रोब काम आएगा। They have made some of the radioactive probe, तो जो काम में आ गया वो चिपक गया, सिंगल स्ट्रैंडेड को डबल बना दिया उसने। अब इसके बाद दस नंबर है, X-ray film is placed next to the membrane to detect radioactive pattern. X-ray film जो है रेडियो एक्टिव पैटर्न को डिटेक्ट कर लेगी। ये देखिए ग्यारह number, the X-ray film is developed to make visible the pattern of the band known as DNA fingerprint. हो गई कहानी समाप्त, मिल गया डीएनए फिंगरप्रिंट, यानी कि यहां तक तो काम हो गया। अब हमने पता कर लिया कि इस इंसान के जो फिंगरप्रिंट है वो कुछ भी हो, डीएनए फिंगरप्रिंट तो यही है, डीएनए फिंगरप्रिंट ढूंढ लिया। समझ में आ रहा है सबको?
चलिए बच्चों, बहुत बढ़िया, और लाइक्स करते रहिएगा, बहुत ज़रूरी है। अब देख लेते हैं इसके एप्लीकेशन, यूज कहाँ होना है। ये हमारे घर में थोड़ी हम बना के इसको देखेंगे कि होमवर्क मिला है कि आज डीएनए फिंगरप्रिंट करना है, घर में सारे इंडिविजुअल के सेल निकाल करके डीएनए फिंगरप्रिंटिंग चल रही है, नहीं बच्चों। चलिए अब बात कर लेते हैं application of DNA finger individuality. DNA fingerprint help to distinguish one human being from the other in the exception of monozygotic twin. Monozygotic twin में डीएनए सीक्वेंस सेम रहेगा, हम बात कर चुके हैं, लेकिन दो तीन चीजें हैं जो डिफरेंट रहती हैं, जैसे आयरिश का पैटर्न, रेटिना की इमेजिंग, ये चीजें जो हैं even in case of monozygotic twin में भी डिफर करती हैं। समझ में आ गई बात? तो कहने का मतलब वहां पर ये चैलेंज दे देता है, बट उसके लिए भी अलग-अलग चीजें हैं। अब बात करते हैं पैटर्निटी मैटरनिटी डिस्प्यूट के बारे में। DNA fingerprint can identify the real genetic mother and father and the offspring. DNA fingerprinting method was first used in 1985, 84 में आया था ये प्रोसेस, 85 में first use to solve the immigration dispute case of a British boy whose family was originally from Ghana. बच्चा ब्रिटेन का था, उनकी फैमिली घाना से थी, तो ये पता नहीं चल पा रहा था, फैमिली मान नहीं रही थी कि हमारा बच्चा है, वो उसको वहां पे नेशनैलिटी बनाने की कोशिश में लगे हुए थे। So case was resolved when the DNA result proved that the boy was closely related to other members of the family. DNA sequence को देख करके पता चल गया कि ये उसी फैमिली का बच्चा है, तो हो गई बात खत्म, नेशनैलिटी का डिस्प्यूट सॉल्व हो गया। फॉरेंसिक्स में भी इसकी बहुत ज्यादा जरूरत पड़ती है। DNA fingerprint is very useful in the detection of crime and legal pursuits. DNA fingerprinting was first used in police forensic test. सबसे पहले यूज किया गया था to identify the killer of two teenagers. दो टीनेजर्स के नाम थे लिंडा मान एंड डॉन एशवर्थ, 1983 और 1986, अलग-अलग ईयर में। देखिए 3 साल के बाद उनका मर्डर हुआ था रेस्पेक्टिवली। लेकिन डीएनए फिंगरप्रिंटिंग हैज प्रूव्ड कि वो जो सस्पेक्ट था वो कॉमन था, दोनों को मारने वाला एक ही था। अब इसके बाद एक और बड़ा इन, आ, जरूरी जो हमारी कंट्री में हुआ था, DNA fingerprinting has proved that Dhanu, Dhanu was the name of a person who acted as a human bomb, was the real murderer of Shri Rajiv Gandhi, the former Prime Minister of India. जब धनु ने अपने आप को बॉम्ब के साथ उड़ा दिया था तो डीएनए से ही पता चला था रिमेन्स कि वो धनु था, क्योंकि इसके अलावा और कोई तरीका बचा नहीं था, छोटे मोटे टुकड़े बचे हुए थे। देख लीजिए सर alec jeffreys अपने वंडरफुल वर्क के साथ। So this is all about DNA fingerprinting. I believe you have understood everything related to this process, unique process. ठीक है बच्चों, बात कर लेते हैं Unacademy Subscription के साथ अगर आपको जुड़ना है तो आप यूज कर सकते हैं code PRADEEPLIVE, you will get a 10% discount. और Unacademy JEE, Unacademy Foundation, Unacademy NEET, all are our sister channel, so together let's crack it. और बच्चों, जिन बच्चों ने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो ऐसा गुनाह ना करें, तुरंत के तुरंत सब्सक्राइब करें चैनल को and then press the bell icon और शेयर कर दीजिए सेशन को हैश नीट लाइव डेली के थ्रू अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स पर, ताकि इस रेवोल्यूशन की बात बच्चे बच्चे तक पहुंच सके। That's all student for today, thank you.